विठ्ठलेशान गुरुन् स्तौमि बालकृष्ण मम प्रभुम। श्री गुरुभ्यो नमः। उपस्थित समस्त पूज्य चरणों को मेरे सादर नमस्कार, शास्त्री वर्ग को भी मेरा प्रणाम, एवं आप सभी मेरे प्रिय वाल्लभीय वैष्णव जनों को, भगवदीय आस्तिक जनों को, धार्मिक जनों को मेरा खूब खूब अभिनंदन, अभिवादन, स्वागत। और प्रभु चरण श्री गुसाई जी के घर में आज तृतीय लाल जी के रूप में राजीव लोचन अपने श्री बालकृष्ण लाल जी, आप श्री के उत्सव की खूब खूब आप सभी को बधाई हो। आज श्री गुसाई जी के घर का एक और बड़ा उत्सव है। कल हमने श्रीमद आचार्य चरण के घर का उत्सव मनाया कि कैसे ज्येष्ठ प्रभुचरण आप गोपीनाथ जी कल प्रादुर्भूत हुए आश्विन वदी द्वादशी, और आज आश्विन वदी त्रयोदशी श्री बालकृष्ण जी का उत्सव है। इसमें गिरधर जी और रघुनाथ जी का उत्सव एक साथ आता है। इस कारण से जो प्रबोधनी के श्रृंगार रहते हैं वही श्रृंगार रघुनाथ जी के उत्सव के भी माने जाते हैं, क्योंकि आप पंचम कुमार और प्रथम कुमार आपका उत्सव एक संग है। बाकी द्वितीय पुत्र से लेके सप्तम पुत्र पर्यंत सभी बालकों के उत्सव का एक सा ही श्रृंगार है। कुलह जोड़ का और चमकनी चंद्रिका का जोड़, जोड़ियां बदलती रहती हैं, किसी में पन्ना है, किसी में माणिक के श्रृंगार हैं, लेकिन प्रायः सभी बालकों के उत्सव का एक सा श्रृंगार है। जो उष्णकाल प्रधान उत्सव हैं उनमें पिछोड़ा आदि का क्रम है, और जो शीतकाल प्रधान है उनमें तो बाकायदा वाघा, चाकदार, सूथन, पटका सभी प्रभु आप ठाड़े स्वरूप सब धरते हैं। कहने का तात्पर्य कि Shri Govindraiji से लेके घनश्याम जी पर्यंत, एवं हमने देखा कि पुरुषोत्तम जी का भी उत्सव गया, अर्थात श्री गोपीनाथ प्रभुचरण के आत्मज, ये सब बालकों के उत्सव का एक श्रृंगार श्री जी लालन में परंपरा से हो रहा है, क्योंकि आप सब एक ही स्वरूप हैं। स्वान रूप सुत प्रसु, आप श्री गुसाई जी होने के कारण आपके समस्त पुत्र आपके रूप ही हैं, और इसी कारण से अद्यावधि जो वल्लभ कुल प्राप्त हो रहे हैं उनको भी गुसाई संज्ञा अर्थात गुसाई बालक, गोस्वामी बालक ऐसा ही हम संबोधन करते हैं, क्योंकि श्री वल्लभ के वंश में सब ही वल्लभ रूप, छोटो बड़ो न जानिए सब ही एक स्वरूप। तो हमको एक स्वरूप से ही वल्लभ कुल आचार्य बालकों का भी दर्शन करना है। और कल तो हमने जहां तक साधनदीपिका को देखा वहां तक यही आज्ञा आई हमने पैंतीसवां श्लोक कल देखा था, विप्रा गावो हरेर भक्तः सदा पूज्या हरे प्रियः गृहस्थस्यातिथिर्यस्मात् पूज्यो दीनो दयास्पदः। मैं चाहूंगा कि एक बार भक्ति सेतु हवेली आप एक बार मुझे छत्तीसवें श्लोक से आगे श्लोकों के दर्शन कराएं, 36 ऑनवर्ड्स। हाँ, अभी हमारे पास आगे का एक पेज भी आया है, लेकिन हम पहले 36 से एक बार देखना चाहेंगे। हमने कल जहां तक का भी क्रम किया था उसमें प्रपत्ति मार्ग में दीक्षितन को वैष्णव व्रतोत्सव और पंचयज्ञ इन सबों के क्रम तक अपन ने सब चीज देखी थी। आज अपन तीर्थवास से आगे तीर्थवास, वैष्णव तिलक आदि और बाह्यभ्यंतर चिन्ह को धारण आदि को उपदेश अपन इस प्रकार से देखेंगे। तो कोई बात नहीं, अगर कोई चीज फ्लक्चुएट हो रही है तो हम हमारे क्रम को आगे चलाते हैं। ऐसे ये जो श्लोक आ रहे हैं बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। यहाँ पे पैंतीसवें श्लोक तक हमने देखे, एक बार हम 36 से 39 तक इस पेज पे देख लें क्या आज्ञा हो रही है। जगन्नाथे द्वारिकायाम श्रीरंगे व्रजमंडले यत्र पूजा प्रवाह स्यात् तत्र तिष्ठेच्च तत्परः गंगादि तीर्थ वर्येषु यथा चित्तं न दुष्यति श्रवणाद्यै भजे देवं श्री भागवत तत्परः ऊर्ध्वपुंड्राणि मृण्मुद्रः तुलसी काष्ठ जापि सृक् बाह्यांकान्यांतराणि स्युः भक्ते शांति विरक्तयः शमो दमस्तपः शौचं शांतिरार्जवमेव च दया दानं च विज्ञानं श्रद्धा दैवात्म संपदः। अभी अपन एक बार यहां तक के इस पेज को अपन स्टडी करते हैं कि हम 36वें श्लोक से आज 39th श्लोक अर्थात उनचालीसवें श्लोक तक हम जाएंगे। हाँ, मैं वापस देखना चाहूंगा मेरे सभी श्रोतागण को, बहुत बहुत धन्यवाद भक्ति सेतु का। अब यहाँ पे ये जो आपका श्लोक आज्ञा हुई है जगन्नाथे, वहां से जगन्नाथे द्वारिकायाम, यहाँ थोड़ा चेंज श्री गोपीनाथ जी ने इस श्लोक में किया है। ये ऐसा ही एक श्लोक, मूल में ये बिल्कुल ऐसा ही, ये एक श्लोक साधन प्रकरण में सर्वनिर्णय निबंध में श्रीमद आचार्य चरण ने भी उद्धृत किया है। तो आपने तो उद्धृत क्या किया, आपने तो स्वयं लिखा है, और और उसी श्लोक को यहाँ श्री गोपीनाथ जी थोड़ा अपने ढंग से भी समझा रहे हैं, क्योंकि नेक्स्ट जनरेशन है तो कुछ चीजें ऐड होंगी, कुछ चीजें और अपने ज्ञान के लिए बढ़ेंगी।
मूल श्लोक है जगन्नाथे विठ्ठले च श्रीरंगे वेंकटे तथा यत्र पूजा प्रवाह स्यात् तत्र तिष्ठेच्च तत्परः। इसी श्लोक को यहाँ वहां पे कहा गया जगन्नाथ जी, विठ्ठलनाथ जी, जगन्नाथे विठ्ठले च श्री विठ्ठलनाथ जी अर्थात पंढरपुर, पंढरपुर विठ्ठलनाथ जी के विषय में मैं आऊंगा, पहले ये सब चीज गिना दूं। जगन्नाथे विठ्ठले च श्रीरंगे वेंकटे तथा यत्र पूजा प्रवाह स्यात् तत्र तिष्ठेच्च तत्परः। ये श्लोक यहाँ भी एज इट इज है, इसमें दो चीजें ऐड हुई हैं, द्वारका और व्रजमंडल। आप आज्ञा कर रहे हैं जगन्नाथे द्वारिकायाम श्रीरंगे ब्रजमंडले यत्र पूजा प्रवाह स्यात् तत्र तिष्ठेच्च तत्परः। अब देखो इस श्लोक का आनंद लो। सबसे पहले गिनाया गया जगन्नाथ। जगन्नाथ जो धाम है पुरुषोत्तम क्षेत्र, पुरुषोत्तम क्षेत्र जगन्नाथ जी का सबसे बड़ा वैशिष्ट्य है कि वो जगन्नाथ जी कलयुग के प्रधान देवता है। भगवान के श्री कृष्ण रूप में यदि कलयुग के कोई प्रधान स्वरूप हो तो वो हमारे आ, ये हैं जगन्नाथ जी। कैसे? तो भाई ऐसा है कि सतयुग से बद्रिकाश्रम में नरनारायण ऋषि के रूप में भगवान नरनारायण अवतार लेकर बद्रीनाथ के रूप में आप तपश्चर्या कर रहे हैं। तो बद्रीनाथ जी जो भगवान हैं वो सतयुग प्रधान है। इसके बाद आप आइए तो त्रेता युग में भगवान श्री रामचंद्र जी ने अपने राज्याभिषेक के उपलक्ष्य में दक्षिण में श्रीलंका ले जाने के लिए विभीषण जी को रंगनाथ जी का स्वरूप प्रदान किया था। वो तो रंगनाथ जी को, क्योंकि आपको लंका नहीं पधारना था, असुर भूमि में, असुर क्षेत्र में आपको नहीं विराजना था, इस कारण से आप कावेरी के मध्य में एक आइलैंड के ऊपर आप वहां पे विराजे, जहां अद्यावधि त्रिची तिरुचिरापल्ली में आप श्रीरंग जी विराज रहे हैं। श्रीरंग धाम अपने आप में भूलोक का वैकुंठ माना जाता है कि भू वैकुंठ अगर कोई है तो वो वो है। ये श्रीरंगाख्यम महा महापुण्यम सानिध्यम नित्यदा हरे है। श्रीमद् भागवत जी भी इस चीज को एडमिट करती है कि श्रीरंग जो धाम है वहां भगवान का नित्य सन्निधान है, नित्य सानिध्य है। तो जगन्नाथ जी के पहले मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि बद्रीनाथ जी सतयुग के भगवान हैं। त्रेता युग से जो विराजमान हैं वो सबसे पहले तो श्री रंगनाथ जी हैं, जो रंगनाथ जी को सबसे प्रथम श्री रामचंद्र जी ने, अच्छा मजेदार बात क्या है, रंगनाथ जी नाम तो दक्षिण में आके आपका पड़ा है, वाल्मीकि रामायण में संपूर्णतया इन्हीं को जगन्नाथ शब्द से संबोधित किया गया है। श्री रंग जी को सूर्य वंश के आराध्य भगवान जगन्नाथ, पूरे जगत के नाथ के रूप में इनको बताया गया है। अच्छा, अब आपको मैं इसका एक पुष्टि से संबंध बताता हूँ। आप सभी जानते हैं, आप देखो सौभाग्य भी है कि आज श्री बालकृष्ण जी का उत्सव है, तृतीय कुमार का। आपको पता है जो द्वारकाधीश प्रभु हाल कांकरोली विराजते हैं, ये कांकरोली में विराजमान प्रभु श्री द्वारकाधीश जी, अर्थात द्वारकाधीश जी ऐसे मूल रूप में आ, तो आप श्री कृष्ण हैं, लेकिन अगर हम आपके चतुर्भुज रूप में आपका चिंतन कर रहे हैं तो वो नारायण का विग्रह है, विष्णु विग्रह है। तो विष्णु विग्रह में चतुर्भुज शंख चक्र गदा पद्म और ऊपर भी दो अवतार और नीचे अपने पार्षदों के साथ जो भगवान द्वारकाधीश प्रभु का विग्रह है वो द्वारकाधीश जी और श्रीरंग जी, ये दोनों ही प्रभु की उत्पत्ति एक साथ बिंदु सरोवर में से भगवान श्रीमन नारायण ने स्वयं करके ब्रह्मा जी को प्रदान किए थे। सबसे पहले ये ब्रह्म करार्चित, मतलब ब्रह्मा, चतुर्मुख ब्रह्मा जी, त्वं वै चतुर्मुखो ब्रह्मा सत्यलोक पितामह, सत्यलोक में रहने वाले ब्रह्मा जी ने जब सृष्टि के आदि में, कल्प के आदि में भगवान से विनंती की कि आप अपना स्वरूप मुझे पधराओ, तो जो स्वरूप पधराए, एक उत्थित स्वरूप और एक शयन स्वरूप, मतलब एक खड़े हुए ठाड़े ठाकुर जी और एक ओढ़े हुए ठाकुर जी, तो ये दोनों ही स्वरूप एक साथ प्रकट हुए हैं। एक श्रीरंग जी के रूप में आज दक्षिण में विराजते हैं, वो पहले वो इतने बड़े भी नहीं थे जितने बड़े आज हैं। ये तो जब रामचंद्र जी ने विभीषण जी को राम राज्याभिषेक के उपलक्ष्य में हर व्यक्ति को जो मुंह मांगी वस्तु आपने प्रसन्न होके दी, तब विभीषण जी ने प्रार्थना की कि भाई आप तो अब यहाँ सर्वदा के लिए अयोध्या में स्थिर हो जाओगे, तो मेरे को आपका दर्शन, आपका सानिध्य कैसे प्राप्त होगा? तो आप आपके सूर्य वंश के जो ये आराध्य भगवान जगन्नाथ हैं, यदि आप मुझ पे प्रसन्न हो तो आप मुझे ये जगन्नाथ जी पधरा दो। तो वो छोटे से जितने बड़े द्वारकाधीश हैं वो समझो उतने ही लेटे हुए रंगनाथ जी विमान सहित, मतलब वो एक जिस भगवान मंदिर में वो विराजते थे उसको ही विमान कहते थे। वो विमान के साथ ही प्रकट भी हुए, विमान के साथ ही पधराए भी गए, उनको पधरा दिया गया विमान सहित श्री रंगनाथ जी को। लेकिन रामचंद्र जी ने शर्त यही रखी थी कि विभीषण तुम एक बार इनको पुष्पकारूढ़ करके, मतलब इस विमान सहित रंगनाथ जी को तत्काल में जगन्नाथ जी को, उनको अगर एक बार तुम पधरा के ले जाओ तो जब तक लंका नहीं पहुंचो कहीं भूमि पे मत पधराना, नहीं तो ये बहुत बड़े हो जाएंगे, फिर तुमसे उठेंगे नहीं, फिर ये कहीं पधारेंगे नहीं। लेकिन देह धर्मत्वात और संध्या काल आने से सायं संध्योपासन और देह कृत्य करने के लिए पुष्पक विमान को कावेरी के तट पे विभीषण जी ने रोका और फिर वहां उसका पूरा स्थल पुराण है कैसे रंगनाथ जी को भूल से उन्होंने वहां भूमि पे पधरा दिया और रंगनाथ जी काफी बड़े अनंत शयनम रूप आपने धारण कर लिया और फिर विभीषण के साथ नहीं पधारे। फिर वहां के ऋषि मुनियों ने आके बताया कि कैसे यहाँ के एक राजा उनका भी तपश्चर्या थी, उनके उद्धारार्थ भी रंगनाथ जी यहाँ पधारे हैं। लेकिन एक बहुत बड़ा आश्चर्य रंगनाथ जी ने करके दिखाया कि उस दिन विभीषण को सांत्वना देते हुए कहा कि कहीं भी मेरे किसी भी मंदिर में मैं दक्षिणाभिमुख नहीं विराजता, लेकिन यहाँ मैं सर्वदा लंका को देखता हुआ, मतलब तुम्हारे देश की ओर दृष्टि करता हुआ, तुम पे कृपा दृष्टि रखते हुए मैं दक्षिणाभिमुख विराजूंगा। सो अद्यावधि भगवान श्री रंगनाथ जी दक्षिणाभिमुख ही विराज रहे हैं। ऐसा कहीं और मंदिर में नहीं होता। सभी मंदिर में जो भगवत स्वरूप होते हैं वो या पूर्वाभिमुख होते हैं या उत्तराभिमुख होते हैं, दक्षिणाभिमुख प्रभु नहीं विराजते। लेकिन ये भगवान श्रीमन नारायण हैं जो रंगनाथ जी के रूप में दक्षिणाभिमुख भी विराजते हैं, दक्षिणाभिमुख ही विराजते हैं। पहली बात, ये त्रेता युग के हैं। त्रेता के ही अंत में, त्रेता के ही संपूर्ति के समय भगवान वेंकटाचल का प्रादुर्भाव है और उन्होंने भी यज्ञवाराह से, भूवाराह से जाके वाराह क्षेत्र में और स्वामी पुष्करणी के तट पे यह स्थान मांगा श्रीमन नारायण ने, और वहां विराज के आपने तप भी किया, थोंडामन राजा आदि का आपने उद्धार भी किया। पद्मावती जी को जो वरदान था लक्ष्मी जी को कि तुम पद्मावती जी के रूप में जन्मोगी और तब मैं श्रीनिवास के रूप में और तुम्हारा वर्ण करूंगा, तो पूरा विष्णु धर्मोत्तर पुराण, हरिवंश पुराण, ये सब जो हैं उपपुराण, इन सभी में वेंकटाचल महात्म्य प्रसिद्ध है। और वेंकटाद्रिम प्रभुम दृष्ट्वा, ऐसा भागवत जी में भी वर्णन बलदेव जी की तीर्थ यात्रा में आता है। तो बलदेव जी, बलराम जी तीर्थ यात्रा करते हुए, और क्योंकि उनको कुरुक्षेत्र के युद्ध में भाग नहीं लेना था, तो आपने पृथ्वी परिक्रमा की। और मैं समझता हूं उसी पृथ्वी परिक्रमा के क्रम से श्री महाप्रभु जी ने भी पृथ्वी, तीनों पृथ्वी परिक्रमा, बलराम जी ने जिस पद्धति से पूरी पृथ्वी परिक्रमा की, श्रीमद् भागवत में उत्तरार्ध में वो अध्याय आता है, उसी प्रकार से श्रीमद् आचार्य चरण ने भी पृथ्वी परिक्रमा का संकल्प करके वो ही क्रम मेंटेन किया। तो आपने उस समय रंग जी का भी दर्शन किया, आपने उस समय वेंकटेश प्रभु का दर्शन भी किया। तो ये सब जो प्रभु हैं ये सब त्रेता युग के हैं, रंगनाथ जी और बालाजी, तिरुपति बालाजी, हाल जो तिरुमला में विराजते हैं, ये जो हैं वो त्रेता युग के। बद्रीनाथ जी कृतयुग, सतयुग, त्रेता के रंगनाथ जी और वेंकटनाथ जी, बराबर। द्वारका और पांडुरंग विठलनाथ, क्योंकि विठलनाथ जी भी किसके साथ विराजते हैं? रुक्मिणी जी, रखुमाई। तो रुक्मिणी जी कहाँ आएंगे? द्वारका लीला में आएंगे। तो द्वारका लीला वाले दो ठाकुर जी हैं, एक स्वयं बेट द्वारका में विराजते द्वारकाधीश, जिनका प्रादुर्भाव भी श्री महाप्रभु जी ने आनर्त प्रदेश के रुक्मिणी वन के लड़ुआ डूंगर में से किया। वहां उसका नाम आज भी लड़ुआ डूंगर है। और आपको बड़ा आनंद आएगा जान के कि जैसे ब्रजमंडल में, ब्रज प्रदेश में आपने श्री गोवर्धन धर को गोवर्धन पर्वत में से आप प्रकट हुए और आपने प्रथम मिलन करके और उनका स्थापन आदि करके, उनका मंदिर आदि निर्माण करके उनकी प्रतिष्ठा की भगवान श्री गोवर्धन नाथ जी की, उसी पद्धति से आपने आनर्त प्रदेश में और रुक्मिणी वन में पधार के लडुआ डूंगर में से, पर्वत में से ही इनको भी आपने बाहर पधराया। किनको? रुक्मिणी जी और अष्टपटरानी सत्यभामा, नागनी जीती, मित्र वृंदा, कालिंदी आदि ये सब जो जिनकी सेवा करते थे जिस स्वरूप की, क्योंकि क्या होता था, भगवान तो बार बार पांडवों के मिस द्वारका जी से कभी हस्तिनापुर पधार जाते, कभी इंद्रप्रस्थ पधार जाते, कभी कुरुक्षेत्र पधार जाते, कभी कहीं पधार जाते। मतलब श्रीमद् भागवत में प्रथम स्कंद में, श्रीमद् भागवत प्रथम स्कंद में जब आप युधिष्ठिर का तिलक करके कुरुक्षेत्र के महाभारत युद्ध के बाद वापिस पधारते हैं द्वारका, तो सब द्वारका वासी राजा उग्रसेन को आगे करके, वहां के राजा को आगे करके ठाकुर जी की अगवानी करते हैं, स्वागत करते हैं। वहां पे वो कहते हैं ये बार बार आप हमको छोड़ के क्यों चले जाते हो, और हमको पता है आप कहाँ चला जाते हो प्रभु। कुरुन मधुन वात सुहद्र दृक्षया, वहां पे भागवत जी में वचन है, कुरुन, पहले आप कुरुओं को देखने चले जाते हो, मधुन, अभी भी जो लोग मधुपुरी में रह रहे हैं, मथुरा जी में रह रहे हैं, उनको देखने चले जाते हैं, वो बराबर रहते हैं कि नहीं रह रहे हैं, क्योंकि बहुत लोगों को तो भगवान ने रातों रात योग माया के प्रभाव से द्वारका जी शिफ्ट करा दिया, पर अभी भी प्रभु का चित्त तो कहाँ है, ब्रजमंडल के केंद्र भूत मथुरा जी में है। और मथुरा जी भी क्या है कि मथुरा भगवान यत्र नित्यम सन्निहितो हरि, भगवान का जहाँ नित्य सानिध्य, ऐसी ही प्रभु की मधुपुरी है मथुरा। तो मथुरा जी को देखने चले जाते हो, और छल्ले कहा कि वात सुहद्र दृक्षया, अपने सुहृदों को देखने भी चले जाते हो, उसकी सुबोधनी देखना। ठाकुर जी चुपचाप ब्रज भक्तों को भी आके देख के जाते हैं कि वो लोग सब बराबर रह रहे हैं कि नहीं रह रहे हैं, सबको प्रभु का दर्शन नहीं होता। लेकिन उद्धव आदि जैसे सदृश ये जो हैं, आशा महो चरण रेणु जशा महस्याम वृंदावने किमपि गुल्म लतौषधीनाम या दुष्टजम स्वजन मारी पतंच हित्ता भेजुर मुकुंद पदवीम श्रुतिर्विमृग्याम, ऐसे जो लता पता औषधि होके ब्रज में जो तादृशी भगवत भक्त विराज रहे हैं, योगी परमहंस सिद्ध लोग, वो समझ जाते थे कि अरे ये तो प्रभु आए हैं ब्रज में। अपन को लगता है प्रभु एक बार ब्रज छोड़ के पधारे फिर कभी ब्रज पधारे ही नहीं। वो क्यों लगता है? क्योंकि हमने प्रथम स्कंद की ये स्तुति राजा उग्रसेन आदि की द्वारका वासियों की नहीं सुनी। उन्होंने स्पष्ट कहा है, कुरुन मधुन वात सुहृद दृक्षया, आप अपने सुहृदों को, ब्रज भक्तों को देखने चले जाते हो, आप मधुरा मथुरावासी को देखने चले जाते हो, आप हस्तिनापुर इंद्रप्रस्थ आदि प्रदेशों में चले जाते हो, तो हमको यहाँ कितना वियोग होता है आपका पता है?
ऐसा करके उन्होंने स्तुति की है वहां पे। तो ये सब जो लोग हैं ये कौन हैं? ये वही लोग हैं जिन्होंने प्रभु के चले जाने पर भारगांव पीछे से जिस स्वरूप का आराधन किया, उपासन किया, सेवा किया, तो रुक्मिणी आदि पटरानी प्रभु के स्वरूप को भोग दिए धरे बिना नहीं आरोगते थे। रुक्मिणी आदि भी सब सती हैं, ये सब पतिव्रता हैं, ये पति के भोजन के बाद ही भोजन करने वाली स्त्री हैं। इन्होंने ही ठाकुर जी से प्रार्थना की थी कि जिस रूप में आप यहाँ शाश्वत नित्य हमारे बीच विराजते हो, आप ऐसा एक श्री विग्रह हमको पधरा दो और फिर आपको जितना भारगाम प्रदेश करना है आप प्रदेश करो। तो आपने कृपा करके उनको वो स्वरूप पधराया जिसकी प्रतिष्ठा बेट द्वारका में जगत गुरु महाप्रभु श्रीमद vallabhacharya चरण ने की है। मैं जगत मंदिर द्वारका की बात नहीं कर रहा हूं। द्वारका जगत मंदिर में विराजमान जो द्वारकाधीश का विग्रह है वो आदि शंकराचार्य का ही पधराया हुआ है, इसीलिए वो अद्यावधि पश्चिमाम्नाय द्वारका शारदा पीठ के अंतर्गत है। और आप लोगों को आश्चर्य होगा जान के कि द्वारका जी के मूल मंदिर में अद्यावधि नीचे द्वारकाधीश ही विराज रहे हैं, लेकिन ऊपर कालिका पीठ है, क्योंकि मूल में तो ये सब शाक्त हैं, शांकर कोई वैष्णव थोड़ी हैं। ये तो अंतः शाक्ता बहिशैवा सभा मध्येशु वैष्णवा, ये सभा में आप वैष्णव हो जाते हैं, ये वेशभूषा से शैव रहते हैं, लेकिन अंदर खाने ये मायावादी हैं, माया को परम तत्व मानते हैं, विष्णु को परम तत्व नहीं मानते, ये कृष्ण को परम तत्व नहीं मानते। तो ये सब मायावादी लोग, ये सब शांकर केवलाद्वैतवादी लोग, ये ऊपर तो भगवान के भी ऊपर कालिका देवी को प्रतिष्ठा करके रखते हैं। इसलिए आपको देखना ऊपर मंदिर में नहीं जाने देते ये लोग। जगत मंदिर द्वारका में ऊपर जाके दर्शन करके दिखाओ, नहीं, जब तक तुम शांकर संप्रदाय में नहीं होगे ना तुमको ऊपर एंट्री नहीं देंगे वो। इसलिए मैं वैष्णवों को, विशेष करके पुष्टिमार्गी वैष्णवों को ये कहना चाहता हूं, तुम्हारी द्वारका द्वारका नहीं है, तुम्हारी द्वारका बेट द्वारका है। क्योंकि बेट द्वारका में ठाकुर जी को पधरा के ले जाने में श्रीमद आचार्य चरण ने भी बड़ी बड़ी नाव बनवाई, उन नावों में उनको पधरा के द्वारकाधीश को और वापिस वहां लेके गए जिस आइलैंड, जो आइलैंड मात्र बच गया, बाकी तो पूरी द्वारका जो थी वो समा गई कहाँ? जल में ही समा गई, समुद्र में, क्षीर ये लवण समुद्र में। लेकिन कौन सा भाग बच गया उस द्वारका? शंखोद्धार तीर्थ। आज भी बेट का नाम क्या है? बेट द्वारका का मूल नाम ग्रंथों में नाम क्या है? शंखोद्धार तीर्थ, जहां शंखासुर को मार के भगवान ने पांचजन्य शंख उसके माथा में से निकाला और उसका उद्धार किया भगवान ने, और तब से भगवान का ये दिव्य आयुध भगवान के श्रीहस्त में रहा। वो शंखोद्धार तीर्थ पे शंख नारायण के रूप में जहां आप विराजते थे द्वारका मूल में, उसके एक छोटे से शेष भाग पे पुनः रुक्मिणी वन लडुआ डूंगर में से उसी पर्वत में से वापस प्रादुर्भाव किया जो ऋषि मुनियों का छुपाया हुआ था। द्वापर के अंत में समस्त ऋषि मुनियों ने रुक्मिणी आदि अष्ट पटरानी जब सती हो गई तब उसके बाद इस स्वरूप को द्वारका जी में से पधरा के मालूम था कि सात दिन के अंदर द्वारका डूब जाएगी, तो इस भगवत विग्रह को जो रुक्मिणी आदि पटरानियों का द्वारा सेव्य है, पूजित है, उसको वहां से निकाला। इसी प्रकार से देवकी और वसुदेव जिस स्वरूप का नित्य पूजन करते थे, नित्य भोग धरते थे, नित्य सेवा अपने अंतःपुर में करते थे, वो आज कहाँ विराज रहे हैं? केरल प्रदेश में गुरुवायूर के रूप में विराज रहे हैं। गुरुवायूरप्पन, केरला में गुरुवायूर। गुरुवायूर कौन है? गुरु मतलब बृहस्पति, वायु मतलब वायु देवता। डूबती द्वारका को देखकर भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं वायु देवता को आज्ञा की कि जल में प्रविष्ट होके मेरे माता पिता के द्वारा सेव्य स्वरूप को तुम ही निकाल सकते हो, तुम जल में प्रवेश करो हे वायुदेव, और वो डूब रही है द्वारका, उसमें से मेरे माता पिता के पूज्य सेव्य आराध्य भगवत स्वरूप को निकाल ला उस विष्णु मूर्ति को। वो युवा माम ब्रह्म भावेन पुत्र भावेन चासकृत, जिसकी ब्रह्म भाव और पुत्र भाव दोनों के रूप में देवकी जी सेवा करती थी, वसुदेव जी सेवा करते थे, वो आज भी वहां विराजता है। वो किससे मांगा गया? वो परशुराम क्षेत्र है, परशुराम जी से भूमि मांगी, महादेव जी ने अपना मंदिर खाली किया, उनकी प्रतिष्ठा बृहस्पति देवगुरु बृहस्पति ने स्वयं स्वर्ग से आके उन्होंने जुपिटर ने उनकी स्थापना की और वायु देवता उनको पधरा के लाए। इसलिए अद्यावधि उनको वातालयेश और गुरुवायूर, गुरुवायूरप्पन कहा जाता है। तो द्वारका जी से तीन स्वरूप बाहर आए। तीन स्वरूप कौन से बाहर आए? पहला स्वरूप तो ये रुक्मिणी वन में पधारा लडुआ डूंगर में, ये सब स्वामी जियों का सेव्य। दूसरा वसुदेव जी और इनकी परंपरा में जिसकी पूजन होती थी वो। और एक तीसरा स्वरूप है जिसको हम कहते हैं उडुपी कृष्ण। उडुपी कृष्ण हाथ में मथानी लेकर और रस्सी लेकर, और जैसे अपने गोवर्धन धर श्रीनाथ जी अपने पुष्टि संप्रदाय का मूल केंद्रभूत है, उसी प्रकार से मध्व संप्रदाय द्वैतवाद श्रीमन मध्वाचार्य जी का जो मूल स्थान है वो उडुपी है। उडुपी में जो कृष्ण विराजते हैं वो कृष्ण कौन से हैं? ये वो कृष्ण हैं कि जिनका स्वयं प्रादुर्भाव भगवान कृष्ण ने ही करवाया या किया। क्यों? क्योंकि देवकी जी ने उनसे प्रार्थना की। देवकी जी ने कहा मैंने आपकी माखन चोरी आदि जो सब बाल लीलाएं हैं वो आपके बाल चरित्र तो मैंने देखे ही नहीं, आपका पूरा बचपन तो यशोदा जी के पास गुजरा और मैं कहाँ रही, मैं तो यहाँ कंस के कारावास में रही, तो मैंने आपका वो सब तो बाल बाल लड़कपन आपका देखा ही नहीं कि आप कैसे माखन चुराते, कैसे आप दही मंथन होते हुए भांड फोड़ जाते, कैसे आप मरकटों को और गोप ग्वालों को सब चीजों को चुरा चुरा के वस्तु खवा देते, ये सब मैं कब इसका अनुभव करूंगी। तो भगवान ने कहा माता कोई चिंता मत करो, मैं आपको मेरा एक बाल स्वरूप पधराता हूं जो वही सब लीला का प्रधान स्वरूप है, आप उसकी सेवा करो। करके देवकी जी को ये उडुपी कृष्ण पधराए। तो उडुपी कृष्ण आज मध्व संप्रदाय में विराजते हैं। केरल के प्रधान नारायण मंदिरों में से जैसे पद्मनाभ स्वामी अनंत शयनम आप पद्मनाभ जी विराजते हैं, जैसे ब्रह्मा जी के यज्ञ में पधारे हुए जनार्दन स्वामी, जनार्दन की बैठक वर्कला, वो आप जनार्दन स्वामी विराजते हैं, वैसे ही मूल रूप में एक नारायण विग्रह विराजता है गुरुवायूर। ये गुरुवायूर भी वो है। अब मैं इतनी सब डेफिनेशंस क्यों दे रहा हूं, मैं इस श्लोक के एंड में आपको बताता हूं। ये सब जगह, ये सब गुरुवायूर, जनार्दन और अनंत शयनम, ये तीनों जगह पे श्री महाप्रभु जी भी पधारे हैं। वल्लभ दिग्विजय उठा के देखो, प्रथम पृथ्वी परिक्रमा, दक्षिण पृथ्वी परिक्रमा में श्री महाप्रभु जी ने भी अनंत शयनम पद्मनाभ का, पद्मनाभ की बैठक को चरित्र चौरासी वैष्णव में आता है, जनार्दन की बैठक को चरित्र वर्कला बैठक चरित्र में गोकुलनाथ जी ने लिखा है, और वल्लभ दिग्विजय में गुरुवायूर में वातालयेश के दर्शन श्री महाप्रभु जी ने किए और उनकी पूजन करी, ये भी आता है। ये क्यों करी? ये सब भगवत विग्रहों का लीला संबंध है। ये क्या लीला संबंध है? ये उत्तरार्ध की लीला के ठाकुर जी हैं, ये पूर्वार्ध की लीला के नहीं है। पूर्वार्ध की लीला के तो गोवर्धन धर साक्षात ही विराजते हैं, और जितने भी अपने गोद के ठाकुर जी और छोटे बड़े सब ये निधि गिनाए गए हैं, मथुराधीश से लेकर मदन मोहन जी पर्यंत ये रास के ठाकुर जी हैं। षोडश गोपिका नाम मध्य अष्टकृष्णा भवंती, तो अपने यहाँ की गोवर्धन नाथ जी से लेके ये अष्टकृष्ण, ये नौ निधि जो हैं ये पूर्वार्ध के ठाकुर जी हैं। इसलिए सर्वदा सर्वभावेन भजनीयो ब्रजाधिप, ब्रज के अधिपति। पर जो मथुराधिप और द्वारकाधिप हैं वो अपने यहाँ लीला विग्रह में तो हैं ही मथुराधीश और द्वारकाधीश के रूप में, लेकिन मूल जो मथुराधीश और द्वारकाधीश हैं वो तो फिर बाद में यहाँ पधार गए, जहां पे महाप्रभु जी ने नाव में पधरा के उनको और वापिस बेट द्वारका में संस्थापित किए। और आप अद्यावधि देखो कि द्वारका में द्वारकाधीश मंदिर के ऊपर कोई अन्य देवी देवता का मंदिर नहीं है। वहां आसपास भी सब ठाकुर जी के ही स्वरूप विराजते हैं। कहीं कल्याण राय जी विराजते हैं, कहीं त्रिकम राय जी विराजते हैं, कहीं माधव राय जी विराजते हैं, कहीं स्वयं श्री द्वारकाधीश प्रभु विराजते हैं, साक्षी गोपाल विराजते हैं। बेट द्वारका में आप जहां दृष्टि करोगे वहां ठाकुर जी ठाकुर जी हैं, वहां ऊपर नीचे कोई देवी देवता कुछ भी नहीं है। क्यों? वो शुद्ध वैष्णव धाम है, वो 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 मायावादियों का धाम नहीं है, वो ब्रह्मवादियों का धाम है। तो जिनको पूर्वार्ध के ठाकुर जी के दर्शन करने हो दशम स्कंद, उनको श्रीनाथ जी जाना चाहिए, और जिनको उत्तरार्ध के दर्शन करने हो उनको श्री द्वारका जी में बेट द्वारका जाना चाहिए। पुष्टि मार्गियों का मूल केंद्र है और अद्यावधि वहां सेवा श्रृंगार आदि सब श्री रघुनाथ जी की परिपाटी से चलता है। रघुनाथ जी ने, पंचम कुमार रघुनाथ जी ने गुसाई जी के बाद वापिस जाके वहां जो उपद्रव हुआ, वहां जो पंडाओं के और अन्य ब्राह्मणों के क्लेश हुआ, उस सब का निपटारा करके एक स्वस्थ मर्यादा पुष्टि या पुष्टि मर्यादा की पूरी रीत से द्वारकाधीश प्रभु का वो क्रम बांधा। और देखो मैं आपको उत्तरार्ध का एक प्रमाण देता हूं, उत्तरार्ध के ठाकुर जी होने का।
भगवान जब कंस के कारागृह में से देवकी वसुदेव को मुक्त करते हैं, उसके बाद उनकी यज्ञोपवीत होती है भगवान श्री कृष्ण की। यज्ञोपवीत होने के बाद वो सांदीपनी ऋषि के आश्रम जाते हैं। सांदीपनी ऋषि के आश्रम से ठाकुर जी वापस कहाँ आते हैं? मथुरा वापस लौट के आते हैं। और मथुरा से ही ठाकुर जी मथुराधीश से कन्वर्ट होके आप द्वारकाधीश बनते हैं। सबको पता है काल यवन का और जरासंध का आक्रमण, सत्रह बार चढ़ाई करना, बार बार मथुरा जी पीड़ित होना युद्ध के प्रकोप से, उससे ब्रजभक्तों को और मथुरा वासियों को शांति देने के लिए इसका कुशस्थली में, कुशस्थली द्वारका जी, द्वारका क्या जगह है? ये दाऊ जी के पत्नी रेवती जी, रेवती जी के पिता ककुदमी, ककुदमी के पिता महाराज रेवत। ये रेवत जो राजा थे, इनको वरदान में ये भूमि मिली थी। भगवान ने जल में से इस कुशस्थली द्वारका को एक एक कुशा के ऊपर खड़ी करके पूरे इस भू को, भूभाग को प्रभु ने जल में से प्रकट किया और महाराजा रेवत को दिया। महाराजा रेवत को दिया, रेवत ने उसको रैवत, रैवत मतलब ककुदमी को दिया। ककुदमी की कोई संतान नहीं थी तो उन्होंने वो पूरी कन्यादान में विवाह के समय बलराम जी को वो जगह अपने जामाता को दी, मतलब अपनी बेटी को स्त्री धन के रूप में दी। कौन सी चीज? कुशस्थली। किसकी थी? रेवती जी के दादाजी रेवत, रेवत से ककुदमी, ककुदमी का ही नाम रैवत है, रैवत की पुत्री रेवती। ये रेवती जी अपने साथ दहेज में ये लेके आई कुशस्थली। ये भगवान को पता था। भगवान ने अपने भाभी से मांग ली जगह कि भाई आपके अभी कुछ काम नहीं है, आप लोग तो यहाँ अनर्थ प्रदेश तक आनंद लेते हो, तो आप मुझे वो जगह दे दो, मैं वहां पे एक पूरी सिटी का निर्माण करता हूँ, पूरा स्टेट क्रिएट करता हूँ। रेवती जी ने कहा सहज ले लो भगवान, आप तो आपका ही तो है सब कुछ, आपका ही दिया हुआ है मेरे दादा परदादाओं को। उनके दादा परदादा का जो परदादा था वो महादुष्ट था, सूर्यवंशी राजा था। आपको आश्चर्य होगा जान के रेवती जी सब सूर्यवंशी हैं, रेवती जी चंद्रवंशी नहीं है। रेवती जी के जो परदादा थे वो महादुष्ट थे, रेवत के पिता। इन्होंने अपने बेटे को कह दिया तू भगवत भजन मत किया कर, हिरण्यकश्यप की तरह कह दिया। अब हिरण्यकश्यप की तरह कह दिया तू भगवत भजन मत किया कर। उसने कहा कि नहीं मैं तो करूंगा, तो करेगा तो क्या मेरे राज्य से बाहर चला जाओ। और आश्चर्य की बात थी उस समय पूरा पृथ्वी जो थी वो उस अकेले के आधिपत्य में थी। तो बाहर चला जाता, वो जल में जाके खड़ा हो गया समुद्र में, कि जहां भूमि ही नहीं थी, तो जल में रह के उसने बहुत समय भगवान का तप किया। भगवान उनके तप से प्रसन्न हुए रेवत के, और रेवत को ये कुशस्थली का निर्माण करके दी। वो वो रेवत से रैवत, रैवत से रेवती, रेवती से ठाकुर जी को ये जगह मिली। आपने ये जगह बनाई, ये जगह प्रभु की रही। अब जब ये सब द्वारका का निर्माण हो गया, सबको यहाँ शिफ्ट कर दिया, तब भगवान ने इसका जो पालन है वो पालन किया यावत अवतार काल। और उसके बाद जब अवतार काल आपका पूरा हुआ तब आप पधारे, आपके पीछे सारी आपकी पटरानियां सती हुई। सती हुई रानियों के बाद ऋषि मुनियों ने मिलकर ये स्वरूप को छुपा दिया। बाद में श्रीमद आचार्य चरण जब आप वहां पधारे और आपने भगवान मंदिर को खाली देखा तो आपको बड़ा क्षोभ हुआ कि अरे द्वारकाधीश कहाँ है। तब आपको रात्रि को पौड़े पौड़े तो स्वप्न में आज्ञा हुई कि मैं तो अनर्थ प्रदेश में हूँ, वापस नाव में बैठ के आओ, मुझे प्रकट करो और मेरी मंदिर की स्थापना करो जैसे आपने गोवर्धन धर की करी। तो वही पद्धति से उत्तरार्ध के ठाकुर जी के रूप में इनका स्थापन हुआ। अब मैं आपको बता रहा था कि उत्तरार्ध के वो भगवान कैसे देखो। अब आप जब उत्तरार्ध पढ़ोगे दशम स्कंध का, तो दशम स्कंध के उत्तरार्ध में एक अध्याय आता है कि जिसमें नारद जी भगवान की गृहचर्या देखने आते हैं। और नारद जी जब भगवान की गृहचर्या देखने आते हैं तो वो ये देखने आते हैं कि ये सोलह हजार रानियों को खुश रखता है कि नहीं रखता है ये व्यक्ति। इसने इतने सारे विवाह कर तो लिए, पर ये इतनी स्त्रियों को कैसे करता। अब नारद जी तो कहते हैं ना कि बहुवा सपत्न इव गेह पतिम लुलंती, ये तो जब किसी की बहुत सारी स्त्रियां हो जाएं तो उस व्यक्ति का तो जैसे सत्यानाश हो ही जाता है, वैसे ये सारी इंद्रियां मिलके मेरे मन का बार बार सत्यानाश करती हैं, प्रभु मुझे बचाओ। तो प्रहलाद जी ऐसे कहते हैं, तो नारद जी को भी शंका हुई कि ये ठाकुर जी ने इतने विवाह कर तो लिए, लेकिन ये सब स्त्रियां प्रसन्न है कि नहीं, मैं जाके देख के आऊं। तो नारद जी उनकी गृहचर्या देखने आए। गृहचर्या जब देखने आए तो उसमें एक स्थान पे उन्होंने द्वारकाधीश को संध्या जप पाठ करते, गायत्री जपते देखा। एक जगह पे वो संध्या करते हुए, सायं संध्या करते हुए गायत्री का जाप कर रहे थे, ऐसा भागवत जी मूल श्लोक में। मेरी तो खैर बुद्धि कुंठित हो जाने के कारण मुझे अभी वो वाक्य स्मरण नहीं है, पर आप सब यदि दशम स्कंद उत्तरार्ध का प्रभु की गृहचर्या देवर्षि नारद दर्शन करने आए वो देखोगे ना, तो उसमें स्पष्ट देखोगे कि एक स्थान में एकांत में बैठ के गायत्री जप करते हुए प्रभु का वर्णन आएगा और आप उसका प्रत्यक्ष दर्शन अभी भी बेट द्वारका में कर सकते हो। द्वारकाधीश के श्रृंगार के बाद तीन टाइम संध्या का साज लगता है द्वारकाधीश में, और द्वारकाधीश प्रभु भी प्रातः संध्या, मध्यान्ह संध्या और सायं संध्या अन्य ब्राह्मण और क्षत्रिय राजर्षियों की तरह आप स्वयं भी करते हैं। तो क्योंकि भागवत जी में वर्णन है, वो आपको दिखेगा भी वहां बेट द्वारका में कि प्रभु अद्यावधि, जैसे अपन लोग भोग धरते हैं और भोग के पात्र सब सन्मुख साजे जाते हैं ना, वैसे जल और तुलसी पधरा के और पूरा संध्या का साज द्वारकाधीश के आगे साजा जाता है और ठाकुर जी भी त्रिकाल संध्या करते हैं। कितने आश्चर्य की बात है। आप देखो, मैंने तो कहीं किसी देवी देवता को सायं संध्या, प्रातः संध्या, मध्याह्न संध्या करते नहीं देखा, लेकिन क्योंकि वहां आप राजा के रूप में, द्वारकाधीश के रूप में विराज रहे हैं, तो आपने वो अपना भी चरित्र दिखाया है जो प्रत्यक्ष आज भी वहां के सेवा प्रकार में मैं निश्चित मानता हूं ये श्री गुसाई जी और रघुनाथ जी का ही बांधा हुआ क्रम होना चाहिए मेरे हिसाब से। कहने का मतलब इससे ये सिद्ध होता है कि द्वारका जी में भी जो ठाकुर जी विराज रहे हैं वो द्वापर से विराज रहे हैं, और वो द्वापर के विराजमान प्रभु को ही पुनः श्रीमद आचार्य चरण ने प्रतिष्ठापित किए। इसलिए पूर्वार्ध श्रीनाथ द्वारा गोवर्धन धर हैं, ब्रजाधीश हैं, और यहाँ पे उत्तरार्ध दशम स्कंद का बेट द्वारका और द्वारकाधीश प्रभु जो हैं वो दशम स्कंद का उत्तरार्ध है। इस प्रकार से अपने पुष्टि संप्रदाय में अब मजेदार बात क्या है, ये क्योंकि पूर्वार्ध हैं, ये पुष्टि पुरुषोत्तम है, और वहां आप जो विराज रहे हैं वो पुष्टि पुरुषोत्तम भी हैं और मर्यादा पुरुषोत्तम भी हैं, मतलब पुष्टि मर्यादा पुरुषोत्तमत्वेन वहां पे आप सेवा स्वीकार कर रहे हैं, क्योंकि सन्निधान में गरुड़ जी भी बार बार पधारते हैं और सब प्रकार देवो मंदिर विष्णु मंदिर वत ही वहां पे अद्यावधि होता है। तो ये द्वारका की लीला है। तो द्वारका और पंढरपुर, पांडुरंग विठलनाथ जी, पुंडरीक के सेव्य, पुंडरीक के आराध्य, पुंडरीक के उपास्य, भगवत भक्तों में परा नारद, ये सब प्रहलाद नारद पराशर पुंडरीक, पुंडरीक का भी पुराणों में वर्णन होने से, पौराणिक कैरेक्टर होने से, द्वापर में इसकी स्थिति होने से पुंडरीक की अपन को मानना चाहिए कि पांडुरंग विठलनाथ जी और उनके साथ रखुमाई मतलब रुक्मिणी जी, ये रुक्मिणी जी भी आप वहां पे पंढरपुर में विराजते हैं, ये द्वापर के ठाकुर जी हैं। और अब आप देखो कि इसके बाद एक ही धाम बचा और वो है जगन्नाथ जी। जगन्नाथ जी की जो प्रतिष्ठापन है, जगन्नाथ जी की जो स्थापना है, वो जगन्नाथ जी का संस्थापन भी कलयुग के आदि में ही हुआ है, जब द्वापर नहीं था। तो बद्रीनाथ जी सतयुग, रंगनाथ जी और वेंकटनाथ जी त्रेता, द्वारकाधीश जी और पंढरपुर द्वापर, और जगन्नाथ जी, जगन्नाथ जी, सुभद्रा जी, बलदेव जी और सुदर्शन जी, ये चार भगवत स्वरूप वहां विराजते हैं। ये चारों कलयुग के प्रधान देवता हैं और इसी प्रकार से ये चारों युग की युग मूर्तियां अपने भारतवर्ष में विराजती हैं और इन सबके हृदय के रूपों में, हार्द के रूपों में, मध्य में श्री गोवर्धन धर आप श्रीनाथ जी विराजते हैं। और मैं तो कहूंगा द्वारकाधीश, पंढरपुर के विठलनाथ जी, ये सभी का दर्शन मूल में तो गोवर्धन धर में हो ही जाता है, क्योंकि अपन लोग तो सब जब मंगलाचरण करते हैं तो कोई ऐसा पूर्वार्ध और उत्तरार्ध का भेद करके इन स्वरूपों को हृदय में नहीं पधराते हैं। अपन तो स्पष्ट कहते हैं ना, चतुर्भिश्च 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 त्रिभिस्तथा षड्भिर विराजते योसौ पंचधा हृदय मम। पूरे ये सत्यासी अध्याय जो है, 87 अध्याय, इन सबकी लीला मेरे हृदय में विराजे। मतलब मेरे हृदय में मथुराधीश भी विराजे, मेरे हृदय में द्वारकाधीश भी विराजे, मेरे हृदय में ब्रजाधीश प्रभु गोपीजन वल्लभ भी आप विराजे। तो आप एक चीज समझो कि पुरस्त्रीजन वल्लभ, पुरस्त्रीजन वल्लभ मतलब द्वारकाधीश और गोपीजन वल्लभ, आप दोनों ही। तो मैं तो कहता हूं कि जहां जानकी वल्लभ में और गोपीजन वल्लभ में ही भेद नहीं माना है, श्रीनाथो जानकी नाथ अभेद परमात्मनि, अभेद परमात्मनि तथापि मम सर्वस्वम कृष्ण कमल लोचन। तो वहां पे ये सब स्वरूपों में भेद बुद्धि नहीं रखनी चाहिए और भेद बुद्धि नहीं रखनी है ना, इसीलिए यहाँ आज्ञा हो रही है कि जगन्नाथे विठ्ठले च श्रीरंगे वेंकटे तथा यत्र पूजा प्रवाहस्या तत्र तिष्ठे च तत्पर। और उसमें गोपीनाथ जी एडिशन कर रहे हैं कि जगन्नाथे द्वारिकायाम श्रीरंगे ब्रजमंडले यत्र पूजा प्रवाह स्यात् तत्र तिष्ठे च तत्पल तत्पर, इसमें द्वारिकायाम को ऐड किया गया, महाप्रभु जी ने वहां पे विठ्ठले च किया था। और इसमें श्रीरंगे वेंकटे तथा, तो वेंकटेश जी को हटा के यहाँ पे ऐड किया गया ब्रजमंडले। अब ब्रजमंडल को ऐड करने से कौन आते हैं? केशवराय जी, दाऊ जी आदि जो ब्रज के प्राचीन द्वापर युगीय तीर्थ हैं, वो सब ब्रज के तीर्थ आ जाते हैं। अंतर्ग्रही परिक्रमा, बड़ी परिक्रमा, श्रीमद गोकुल की परिक्रमा, वृंदावन की परिक्रमा, स्वतंत्र कामवन की परंपरा, स्वतंत्र बरसाना और दानगढ़ मानगढ़ घेवरवन की परिक्रमा इत्यादि, ये सब जो छोटी बड़ी परिक्रमाओं में आदिकाल से जो फ्रॉम the time immemorial जो भगवत मूर्तियां विराज रही हैं, भगवत स्वरूप विराज रहे हैं, उन सब का यहाँ पे ध्यान करते हुए और प्रधानतया ब्रजमंडले कहते ही यत्र पूजा प्रवाह स्यात् में श्री यमुना जी का पूजन और गिरिराज जी का पूजन भी ऐड करना चाहिए। केवल ब्रजमंडले मतलब ब्रज यात्रा ही नहीं है, मूल रूप में उसके अधिष्ठात्र और अधिष्ठात्री जो हैं वो साक्षात गोवर्धन धर श्री गिरिराज जी और श्री यमुना जी हैं। तो ये जो तीर्थवास की आज्ञा है, ये तीर्थवास की आज्ञा भगवत भक्तों को कैसे की गई है? तो कहा जगन्नाथे द्वारिकायाम श्रीरंगे ब्रजमंडले यत्र पूजा प्रवाह स्यात्। अब देखो पूजा प्रवाह स्यात्, ये प्रवाह कौन सा? ये पुष्टि प्रवाह मर्यादा भेद वाला प्रवाह ही नहीं। यत्र पूजा प्रवाह स्यात् मतलब जिसके बारे में किसी के पास करेक्ट डेटिंग ही नहीं है कि ये कब से हो रहा है। जैसे कब से हो रहा है मतलब अरे भाई ये तो आदिकाल से हो रहा है, ये तो द्वापर युग से हो रहा है, ये तो कलयुग के प्रारंभ से हो रहा है। नहीं, पर कौन से संवत्सर में, कौन से दिन, कौन से समय में इनकी स्थापना हुई, तो नहीं, उतनी डिटेल तो हमारे पास नहीं है। तो जब ऐसी स्थिति आ जाए कि जब आपके पास काल मर्यादा और काल में आप किसी क्रम को न बांध सको तो उसको कहा जाता है यत्र पूजा प्रवाह स्यात्। अब बालाजी कब से विराज रहे हैं, तो भाई बालाजी के पास खुद के पास डेटिंग नहीं है कि वो कब से विराज रहे हैं। रंगनाथ जी कब से विराज रहे हैं, हम भी क्या बोल रहे हैं, त्रेता युग से विराज रहे हैं, बद्रिकाश्रम में सतयुग से विराज रहे हैं, द्वारका में द्वापर से विराज रहे हैं। अरे पर बोलो ना कितने हजार साल पहले से, नहीं उतना नहीं मालूम। जैसे हम किसी मंदिर का कह सकते हैं, जैसे पद्मनाभ स्वामी का मंदिर है केरला में, वहां लिखा हुआ है 65 बीसी में यह मंदिर बना। समझो एक बात, अब 65 बीसी में यह मंदिर बना का मतलब क्या है? 2020 प्लस 65, 2020 प्लस 65 मतलब कितने साल हुए? दो हजार eighty five something, two thousand eighty five years old.
मैं एक, एक रफ आपको बता रहा हूं कि मैं, मैं जो चीज समझा, बीसी घटता है, एडी बढ़ता है। तो बीसी 65 में अगर वो मंदिर बना है, अब मंदिर बनाए की डेटिंग में भी मंदिर के निर्माण की डेट है। अनंत शयनम पद्मनाभ स्वामी वहां कब से विराज रहे हैं उसकी डेटिंग अभी भी उपलब्ध नहीं है। तो ये जो जो स्वरूप है कि जहां पे कब से विराज रहे नहीं मालूम। अब वो जब हम कह रहे हैं ट्वेंटी ट्वेंटी मतलब 2000 साल, महाप्रभु जी वहां कब पधारे 500 साल पहले, तो गत उसके पहले 1500 साल से वो कैसे विराज रहे हैं, कब से विराज रहे हैं, उसकी पचड़े में हम लोग नहीं पड़ते। हमारा सिर्फ इतना मत है कि आचार्य चरण पृथ्वी परिक्रमा करते हुए वहां पधारे कि नहीं पधारे। महाप्रभु जी ने जितने तीर्थ सनात किए वो महाप्रभु जी के वहां चरण पड़ने के कारण हमारे लिए भी तीर्थ रूप हुए कि नहीं हुए। मैं तो सिर्फ इतनी बात सामने रख रहा हूं। अगर आपके पास बैठक चरित्र में मिलता है कि पद्मनाभ जनार्दन गुरुवायूर महाप्रभु जी पधारे, या वल्लभ दिग्विजय में मिलता है, संप्रदाय प्रदीप में मिलता है, संप्रदाय कल्पद्रुम में मिलता है, मूल पुरुष में मिलता है, वल्लभाख्यान में मिलता है, किसी भी इतिहास ग्रंथ में अपने संप्रदाय के 500 साल में मिलता है, तो पुष्टि मार्गियों के लिए वो सहज तीर्थ रूप है। यहाँ पे मैं तीर्थवास में इतना ही कहूंगा। और इनमें जो मंदिर मिसिंग है, अब उन मंदिरों में भी तो कह दिया ना, यत्र पूजा प्रवाह स्यात्। जब तुमको नहीं मालूम है कि कितने हजार साल से या कब से यहाँ भगवान विराज रहे हैं, पर अविच्छिन्न रूप से एक भी दिन टूटे बिना क्रम जहां पूजा अविरत चली ही आ रही है, वो सब तीर्थ हैं। ये तो यहाँ पे एडमिट कर ही दी गया, कर ही दिया गया, यत्र पूजा प्रवाह स्यात् तत्र तिष्ठेच तत्पर। अब महाप्रभु जी तो चिदम्बरम भी पधारे हैं, महाप्रभु जी तो श्रृंगेरी भी पधारे हैं, यहाँ तक कि मैंने तो खुद विश्वेश तीर्थ जी श्रीमन मध्वाचार्य जी जब विराजते थे भूतल पे, ये ये यहाँ मेरे साथ सचिन और देवांग भाई तो बैठे हैं इस समय साथ में, सचिन बैठा है, देवांग बैठा है, हमने तो जाके मध्वाचार्य जी को वल्लभ दिग्विजय में दिखाया था कि महाप्रभु जी ने में स्पष्ट लिखा हुआ है उडुपी कृष्णम संपूज्य। महाप्रभु जी स्वयं जब उडुपी पधारे तो उन्होंने उडुपी कृष्ण की भी सेवा की, मतलब उसके तत्कालीन मध्वाचार्य जी ने उनको अंदर बुला के कहा कि नहीं आप साक्षात वल्लभ हो, आप करो इनकी सेवा। तो जब मैंने ये पुस्तक उनको दिखाई तो वो इतने प्रसन्न हुए कि सांझ को हम जब एकांत सेवा कराने वहां गए तो उन्होंने हमको अंदर शैया मंदिर में बुला के और उडुपी कृष्ण के कृपा करके दर्शन कराए कि देखो यहाँ हमारे यहाँ ठाकुर जी का शयन कैसे होता है, मैं आपके आगे ठाकुर जी पौड़ाना चाहता हूँ। तो इन लोगों को तो याद भी होगा उस समय का कि हमको कैसे अंदर बुला के और फिर ठाकुर जी के शयन के समय पे जब किसी को दर्शन नहीं होते हैं तब भी मुझे दर्शन कराए। क्यों कराए? महाप्रभु जी के संबंध से कराए कि इनने सिद्ध किया कि महाप्रभु जी भी यहाँ पधारे और महाप्रभु जी हमारे मठ में विराजे और आपने उडुपी कृष्ण की सेवा की है, उडुपी कृष्णम संपूज्य, तो उस संबंध से उन्होंने मुझे भी दर्शन कराए। तो मैं तो ये बात स्पष्ट कहूंगा कि ये तो आचार्यों की अपने ऊपर कृपा है कि आपने तत्त तीर्थों में पधार के तीर्थों को सनात किया, वहां पे विराजमान उस समय के भगवत भक्तों को कृतार्थ किया। और यही चीज की आज्ञा यहाँ पे अपने को भी हो रही है कि अपने को भी तीर्थ में वास करना हो तो अपने को भी जगन्नाथे विठ्ठले च श्रीरंगे वेंकटे तथा, और या श्रीरंगे ब्रजमंडले जगन्नाथे द्वारिकायाम श्रीरंगे ब्रजमंडले यत्र पूजा प्रवाह स्यात् तत्र तिष्ठेच्च तत्पर। और आपको मैं एक चीज साथ में बताना चाहूंगा, जगन्नाथ जी कलिकाल के आदिकाल के जो देवता हैं, जब से पहले कलियुग शुरू हुआ तो जगन्नाथ जी विराजे। जगन्नाथ जी को दारू ब्रह्म कहा जाता है। दारू मतलब काष्ठ और दारुक ब्रह्म मतलब कि जो काष्ठ में ही पधारे हैं, और उन तीनों ही भगवत स्वरूपों में, मतलब चारों ही कहूंगा, चारों भगवत स्वरूपों में बलदेव जी, सुभद्रा जी, श्री जगन्नाथ जी और सुदर्शन जी। सुदर्शन जी वो नहीं जो ऊपर विराजते हैं, ऊपर जो विराजते हैं उनका नाम तो नील चक्र है। सुदर्शन जी एक ही जगह पे विराजते हैं और वो हैं नाथद्वारा में सात ध्वजा के नीचे और श्रीनाथ जी के मस्तक पे आप जो विराजते हैं गोपी प्रेम की ध्वजा के साथ, वहां चक्रराज सुदर्शन जी विराजते हैं। आज भी आप वहां जाओगे जगन्नाथ जी में तो आप देखोगे कि नीलाचल नाम के पर्वत को तराश तराश के तराश तराश के जगन्नाथ जी का मंदिर बनाया गया और उस नीलाचल पर्वत के ऊपर जिस चक्र का स्थापन किया गया वो भगवान श्रीमन नारायण का नील चक्र है। आज भी उसका संबोधन वहां नील चक्र के ही नाम से किया जाता है। सुदर्शन जी तो जगन्नाथ जी के बाजू में एक विग्रह रूप में, एक निराकार विग्रह के रूप में सुदर्शन जी विराजते हैं। कभी ध्यान से दर्शन करना, अगली बार जगन्नाथ जी जाओ तो, तो जगन्नाथ जी, जगन्नाथ जी के बाजू में सुदर्शन जी, बीच में सुभद्रा जी और एक आड़ी बलदेव जी, ये चार स्वरूप वहां विराजते हैं। अपने को बड़े बड़े होने के कारण तीन ही स्वरूप दिखते हैं, वहां विराजते हैं चार स्वरूप हैं। ये चार स्वरूप जो विराजते हैं, ये चारों स्वरूप जिस काष्ठ में बह के पधारे उनमें अंदर से बड़े बड़े शालिग्राम निकले। वो शालिग्राम ही इनके मूल ब्रह्मात्मक पिंड स्वरूप हैं। तो ये पिंड जब जब प्रति बारह वर्ष और अठारह वर्ष, बारह वर्ष और अठारह वर्ष क्या होता है कि जब आषाढ़ में अधिक आता है, जैसे इस बार पुरुषोत्तम मास कब है, आश्विन में है, लेकिन कई बार आया था ना आषाढ़ में अधिक, तो जब आषाढ़ के महीने में पुरुषोत्तम मास अधिक मास आता है तब पुरुषोत्तम क्षेत्र में जगन्नाथ जी, सुभद्रा जी, बलदेव जी और सुदर्शन जी के दारू विग्रह बदले जाते हैं, काष्ठ के स्वरूप बदले जाते हैं। उसको कहते हैं नव कलेवर। कलेवर मतलब ऊपर जो अपन ने चोला पहना है वो, तो जो उस ब्रह्म शालिग्राम ने, जो ब्रह्मपिंड ने जो कलेवर पहना है उस कलेवर को बदला जाता है। और जब बदला जाता है आषाढ़ के अधिक में, तो आषाढ़ का अधिक एक बार अठारह साल में आता है और एक बार कुछ बारह या पंद्रह साल में आता है, मैं अचानक से भूल गया हूं, पर ये बारह और पंद्रह साल और एक बार अठारह साल, इतने साल तक एक ही जगन्नाथ जी की सेवा होती है। और जब ये बदले जाते हैं तब इनके पुराने स्वरूप को वहीं पीछे मंडप है वहां भू समाधि दी जाती है और इनको बदलने के समय पे नए स्वरूपों को इनके सामने रख के और इनके अंदर से एक अंधा पंडा आंख बंद करके, मतलब आंख बंद करके क्या, वो अंधा ही होना चाहिए। वो अंधा पंडा इनके पेट में से ये शालिग्राम निकालता है और नए स्वरूप में स्थापन करता है। उसका वहां पूरा वैष्णव तंत्र के हिसाब से प्राचीन उनके स्थल पुराणांतर्गत विधि से वो नव नव कलेवर की विधि होती है। और इस प्रकार से जगन्नाथ जी की शाश्वत उपस्थिति नए विग्रह आने पर भी वो शालिग्राम पिंड जो गर्भ में विराजता है दारू ब्रह्म में, उसके कारण बनी रहती है। तो ये सब चीजों का संज्ञान पूर्वक श्री महाप्रभु जी को भी सब बातों का ज्ञान रहा, तो इसलिए महाप्रभु जी ने भी सबसे बड़े तीर्थ के रूप में पुरुषोत्तम क्षेत्र को ही एक्सेप्ट और एडमिट किया है। और अपन तो सब जानते ही हैं कि जगन्नाथ को भात और कर ले अपनो हाथ। कोई कहे कि ये जगन्नाथ जी की सखड़ी है तो फिर उससे उसका वर्ण, जाति और समय नहीं पूछा जाता कि तू छुआ हुआ है कि अपरस में है कि भंगी है, चमार है, ब्राह्मण है कि देवता है कि नर है कि असुर है, वो कोई भी हो, एक बार तो अगर वो कहे कि ये जगन्नाथ जी का भात, तो कहावत कहते हैं कि जगन्नाथ को भात और कर ले अपनो हाथ। तो वो हाथ तो श्री महाप्रभु जी ने भी आगे किया। एकादशी के दिन महाप्रभु जी को भी जगन्नाथ जी की सखड़ी पधराई गई और आप श्री ने रात भर उस सखड़ी को लेकर और जगन्नाथ जी की स्तुति की। जब द्वादशी लगी तो द्वादशी लगने पर आपने पहले स्नान नहीं किया, आपने पहले वो सखड़ी महाप्रसाद द्वादशी का लेकर पारण, पारणा किया और पारणा करके फिर आप देह कृत्य करने पधारे और वापिस संध्या जप पाठ करके पुनश्च जगन्नाथ जी के दर्शन करने आप पधारे। ऐसा चरित्र आपने वहां प्रकट किया। तो अपन जगन्नाथ जी में तो जानते ही हैं कि पुरुषोत्तम क्षेत्र जगन्नाथ धाम में श्रीमद आचार्य चरण बहुत काल विराजे। उसके बाद प्रभु चरण श्री गोपीनाथ जी, कल जिनका हमने उत्सव मनाया, उनको वहां के राजा ने फलाहारी नाम का मठ भेंट किया। फलाहारी मठ बहुत समय तक गोपीनाथ जी की कस्टडी में रहा और वल्लभ संप्रदाय के अधीन रहा। और इस प्रकार से वल्लभ संप्रदाय के आचार्य केवल पीठाधीश या गृहाधीश नहीं रहे, कुछ समय तक मठाधीश भी रहे, क्योंकि फलाहारी मठ नाम का मठ गोपीनाथ जी को भेंट आया। बाद में उनके पुत्र जब पुरुषोत्तम जी आप पधारे, राजा को उसके आज्ञा चक्र पे अंगुष्ठ का स्थापन करके जगन्नाथ जी के चतुर्भुज स्वरूप का मूल रूप दर्शन जब उनके पुत्र पुरुषोत्तम जी ने राजा को कराया, उसके बाद राजा ने प्रसन्न होकर पूछा क्या चाहिए? उनने कहा क्या चीनी जो है वो भी तुम ले लो, हम तो यहाँ आके बार बार रुकते नहीं, अब तो हम ब्रज रहते हैं और अब अड़ेल और चुनार भी हमारा इतना नहीं जाना होता, हम तो ब्रजवास करते हैं। ये फलाहारी मठ वापिस विष्णु स्वामी संप्रदाय के जो परमहंस विरक्त तादृशी भगवत भक्त यहाँ आते हैं और भगवत भजन करते हैं, तुम उनके लिए वापस ले लो। तो पुनश्च राजा को फलाहारी मठ पुरुषोत्तम जी ने वापस सौंपा। उसके बाद भी असंख्य बार, आ, मतलब असंख्य बार ना, दो तीन बार श्री जगन्नाथ जी की यात्रा अपने शोभा बेटी जी, गिरधर जी आदि सबको लेकर गुसाई जी ने करी।
और उसके बाद गुसाई जी ने छह से सात बार द्वारका जी पर्यंत की यात्रा आपने श्री गुसाई जी ने करी। तो गुसाई जी का ज्यादा झुकाव यहाँ द्वारका जी की ओर रहा और बड़े पुत्र श्री गोपीनाथ जी का ज्यादा परदेश और प्रवास उस तरफ रहा। मतलब he used to go to the eastern front of India and Gusai ji used to travel to the western front of India. तो इस प्रकार से नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर में श्री गुसाई जी भ्रमण करते और जो north eastern frontier of the land है उसमें श्री गोपीनाथ जी आप प्रवास करते, ये सब अपन देख सकते हैं। तो जगन्नाथ जी के साथ भी हमारी बहुत सारी संप्रदाय की स्मृतियां जुड़ी हुई हैं। और जगन्नाथ जी के मंदिर की एक विशेषता है, अद्यावधि वो किसी संप्रदाय के अधीन मंदिर नहीं है। एक समय पे भगवत पाद श्रीमन रामानुजाचार्य और उसके बाद एक बार भगवत पाद श्रीमन मध्वाचार्य, उन दोनों आचार्यों ने वहां के पंडाओं को दीक्षा देने का प्रयास किया, क्योंकि वैष्णव तंत्र में ऐसी बड़ी बड़ी निधियों को और ऐसे ऐसे आराध्य उपास्य भगवत श्री विग्रहों का पूजन आदि असांप्रदायिक होके नहीं करना चाहिए, इसलिए उन्होंने प्रयास किया कि मैं इन सबों को दीक्षा दूं। तब दोनों बार आकाशवाणी हुई और आकाशवाणी में स्वयं भगवान जगन्नाथ जी ने कहा कि ये मेरे लोग हैं, इनको कोई दीक्षा की आवश्यकता नहीं है, मेरे पंडान को तुम दीक्षित मत करो। तो ना मध्वाचार्य जी उनको दीक्षा दे पाए और ना उनको रामानुजाचार्य जी दीक्षा दे पाए। और अद्यावधि आप देखोगे कि कोई प्रकार की भी वेशभूषा, तिलक मुद्रा, ये सब कुछ जगन्नाथ जी के पंडाओं पे नहीं है। आपको पता भी नहीं चलेगा जगन्नाथ जी के पंडा कौन से संप्रदाय के हैं, क्योंकि उनको कोई संप्रदाय की आवश्यकता नहीं है। वो भगवत आज्ञा से पहले से परंपरा, जो पंडा जिस परंपरा में है वो जगन्नाथ जी का ही भक्त है। तो जगन्नाथ जी ऐसा जबरदस्त एक तीर्थ है, इसीलिए उसको पुरुषोत्तम क्षेत्र कहा गया। और जहां तक जगन्नाथ जी के मंदिर की का चक्रराज और जगन्नाथ जी की ध्वजा के दर्शन होते हैं, वहां तक जगन्नाथ जी की गीली सकड़ी भी नहीं छुआती। गीली सकड़ी मतलब भात सुखा के तो बहुत लोग वहां से प्रसाद रूप में लाते हैं और पैकेट रूप में वहां मिलते भी हैं सूखा हुआ भात। जैसे अपने यहाँ गोवर्धन धर्म में जो भील लूट के ले जाते हैं भील लोग अन्नकूट की सकड़ी, वो अन्नकूट की सकड़ी सुखा सुखा के वो भील लोग भी वर्ष भर दो दो दाना चार चार दाना अपनी नित्य रसोई में डाल के और वो लोग भी भगवत प्रसाद ही खाते हैं। देखो ये तो अपने यहाँ के ही कुछ ऐसे दुष्ट पामर जीव हैं कि जिनको भगवत प्रसाद का आग्रह नहीं, बाकी भील संस्कृति के आदिवासी लोग भी भगवत प्रसाद का आग्रह रखते हैं। ये एक और बात है। कहने का तात्पर्य कि उसी प्रकार से जगन्नाथ जी की सकड़ी, सूखी सकड़ी तो यहाँ तक आए तो भी नहीं सुखाती छुआती, लेकिन जहां तक मंदिर में मतलब उसको कुछ दो योजन या चार योजन का उसका फेरा बताया है कि वहां से चक्रराज के दर्शन होते हैं, तो जहां तक जगन्नाथ जी की चक्र और ध्वजा के दर्शन होते हैं वहां तक जगन्नाथ जी के दाल भात, उनके साग, उनके मिष्ठान, ये जो भगवत प्रसाद आया हो वो छुआता नहीं है। ये सब ये तीर्थों के महात्म्य और महत्व हैं। कोई कोई तीर्थ का जो सखड़ी प्रसाद होता है वो तीर्थ के परकोटे में ही लेना पड़ता है, तीर्थ के परकोटे से बाहर गया तो प्रसाद छुआ जाता है।
अलग अलग तीर्थ की अलग अलग मर्यादाएं हैं। यहाँ पे कह रहे हैं कि जगन्नाथे द्वारिकायाम श्रीरंगे ब्रजमंडले यत्र पूजा प्रवाह स्यात् तत्र तिष्ठेत् तत्पर। ब्रज के विषय में, ब्रजमंडल के विषय में तो बहुत पुष्टि मार्गियों को उपदेश करने की जरूरत मुझे नहीं लगती। ब्रजमंडल का तो कल्याण ही सब पुष्टि मार्गियों ने जा जाके किया है, उसमें कोई प्राचीनता छोड़ी नहीं। आधुनिक व्यवस्थाएं मांग मांग के संपूर्णतया उसको आधुनिक कर दिया। और अब ढूंढते हैं कि અહીંયા છે શું જે અહીંયા સુધી આવવાનું। यमुना जी गिरिराज जी छे। गंगादि तीर्थ वर्येषु यथा चित्तम न दुष्यति। देखो आ गए मेरे जैसे लोगों के लिए उपदेश। गंगादि तीर्थ वर्येषु यथा चित्तम न दुष्यति श्रवणाद्यै भजे देवम श्री भागवत तत्परः। यहाँ आज्ञा कर रहे हैं गंगा जी आदि श्रेष्ठ तीर्थन में अति निकटता आदि के कारण तीर्थ के अनादर आदि रूप दोषंश चित्त में जैसे दूषित नहीं होए, वह प्रकार सो भागवत में तत्पर होए के प्रभु को श्रवणादि सो भजन करे। यहाँ पे इस श्लोक में जो आप आज्ञा कर रहे हैं ना, ये कह रहे हैं जैसे महाप्रभु जी भी भक्ति वर्धिनी में आज्ञा करते हैं, अदूरे विप्रकर्षे वा यदा चित्तम न दुष्यति। भैया जरा पंडित लोगों से, विद्वान लोगों से एक डिस्टेंस रखने का और उनके पास तभी तक रहने का जब तक चित्त में उनकी कृति देख के दोष न आए। तो जैसे वहां आज्ञा की है उसे यहाँ कह रहे हैं गंगादि तीर्थ। अब देखो गंगादि तीर्थ जो शब्द है ना, इसका प्रयोग महाप्रभु जी ने भी कैसा किया है। गंगादि तीर्थ वर्येषु दुष्टैरेवा व्रतेष्विह। वहां सब कौन बैठे हैं? बड़े बड़े दुष्ट लोगों से ये तीर्थ आवृत हो गए। अब अपन को ऐसा लगता है महाप्रभु जी ऐसा गंगादि तीर्थ के लिए क्यों बोलते हैं कि वहां सब दुष्ट लोग रहते हैं, क्या वहां पुण्यात्मा लोग नहीं रहते? तो अपन क्या करें? भागवत महात्म्य में खुद लिखा है और भागवत जी के प्रारंभ में पद्म पुराणोक्त भागवत महात्म्य में लिखा है, मंदा सुमंद मतयो मंद भाग्या उपद्रता तेपि तिष्ठन्ति तीर्थानि तीर्थ सारस्ततो गता। मंद से मंद बुद्धि के उपद्रवी लोगों के तीर्थ पे रहने के कारण तीर्थ का जो सार है, जो उनका सत्व है, तत्व है, वो चला गया। तो महाप्रभु जी भी तो वही आज्ञा कर रहे हैं, तिरोहिताधिदेवेशु, आदिदैविक तीर्थ का जो स्वरूप है वो चला गया है। क्यों? दुष्टैरेवावृतेष्विह, दुष्टों से वो तीर्थ आवृत हो जाने के कारण। और दुष्टों में कोई जरूर नहीं सब भारतीय दुष्ट ही हूं। अब आश्रमा यवने रुद्धा, आश्रमा यवने रुद्धा, यवनों ने क्या बड़े बड़े अच्छे पवित्र स्थानों पे कब्जा नहीं कर रखा है? तो महाप्रभु तो प्रारंभ में ही कह रहे हैं म्लेच्छाक्रांतेषु देशेषु पापैक निलयेषु च। पाप निलय कब करता है? जब म्लेच्छाक्रांत हो जाते हैं। म्लेच्छाक्रांत क्या? म्लेच्छ जो बाहर से आए वही है? नहीं, अपन भी म्लेच्छ हैं। जब अपन लोग वेस्टर्नाइज हो जाते हैं, जब अपन वेस्टर्न कल्चर की ओर आकर्षित रहते हैं, तो अपन म्लेच्छ और यवन से कोई कम नहीं है, आप समझ के चलो। मैं आपको बताता हूं, मैंने थोड़े दिन पहले भी कहा था, हमको मॉडर्नाइजेशन का कोई विरोध नहीं है, खूब मॉडर्न होना चाहिए आदमी को। मॉडर्नाइजेशन का विरोध नहीं है, वेस्टर्नाइजेशन का विरोध है। आप मॉडर्न बनो, वेस्टर्न मत बनो। आप ईस्टर्न मॉडर्न बनो। आज भी आप देखो चाइनीज आदमी अपनी संस्कृति नहीं छोड़ता, जापानीज आदमी अपनी संस्कृति नहीं छोड़ता, भूटान आदि के छोटे छोटे देशों के लोग अपनी संस्कृति को नहीं छोड़ते। ये भारत में ही लोगों में ऐसा आग्रह है कि धोती उतारो और पाटलून पहनो। बस ये जो आया ये भारतीयों में ही विशेष करके आया है। इसलिए मैं खास कहना चाहूंगा कि जैसे आज्ञा हुई है गंगा तीर्थ वर्येषु यदा चित्तम न दुष्यति, तो जब तक चित्त में दोष न आए तब तक तीर्थवास अवश्य करना चाहिए। और जब तीर्थ में रहते रहते तीर्थ के दोष दिखने लगे, वहां का आधिदैविक स्वरूप और आध्यात्मिक स्वरूप आपके हृदय में से जाने लगे, तो तुरंत अपने घर की ओर चल देना चाहिए। विश्वनुछेड़ू घर, घर आ जाना चाहिए। क्योंकि महाप्रभु जी का मूल सिद्धांत तो बीज दाढ़्य प्रकारस्तु ग्रहे स्थित्वा स्वधर्मता। बस आज इसी के साथ मैं यहाँ पे इस श्लोक को रख रहा हूं और कल हम इसके आगे के श्लोक से पुनश्च चिंतन को आगे बढ़ाएंगे। दृढ़ न चरणन केरो भरोसो, दृढ़ न चरणन केरो, श्री वल्लभ नख चंद्र छटा बिन सब युग मांझ धेरो भरोसो, दृढ़ न चरणन के साधन और नहीं या कली में जासो होय निवेरो। सूर कहा कहे द्विविध यांधरो, बिना मूल को चेरो भरोसो, दृढ़ न चरणन केरो भरोसो। श्री गोवर्धन नाथ की जय, श्याम सुंदर श्री यमुने महारानी की जय, श्री वल्लभाधीश की।